हेलो my dear friends, कैसे हैं आप सब भी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स फाइनली HSTES counselling के लिए जो रजिस्ट्रेशन है वो आज से स्टार्ट हो चुके हैं। बेसिकली यार जो रजिस्ट्रेशन है वो ऑफिशियली कल से स्टार्ट होने थे, यानी कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त से, but due to some technical issue जो रजिस्ट्रेशन है यार वो आज से स्टार्ट हुए हैं। इस वीडियो में यार मैं आपको बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर कि कैसे आप HSTES counselling के लिए घर बैठे अपने मोबाइल, लैपटॉप या फिर कंप्यूटर से रजिस्टर कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना कोई देरी के जल्द से जल्द वीडियो को शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, सबसे पहले यार आपको आपके लैपटॉप या पीसी के अंदर जो भी वेब ब्राउज़र आप यूज़ करते हो उसको ओपन कर लेना है। अगर यार आपके पास कोई भी लैपटॉप या पीसी नहीं है तो यार सिंपली आप अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र के अंदर भी डेस्कटॉप मोड को ऑन कर लें। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली यार आपके वेब ब्राउज़र के अंदर टाइप करना है tech admission H R Y dot G O V dot in. इस वेबसाइट का लिंक यार मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, जिसके ऊपर क्लिक करके यार आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पर पहुंच सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस होगा, आपको यार simply click here to register और साइन अप पे क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड्स आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगी, जिसको यार आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करके येस वाले चेक बॉक्स पे क्लिक करके I agree पर क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप I agree पर क्लिक करोगे आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जहाँ पे यार आपको सिलेक्ट कोर्स के अंदर बीई बीटेक सेलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको एंट्रेंस एग्जाम पास के अंदर जेई मेंस पेपर वन सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको नेक्स्ट कॉलम के अंदर यार enter application number as per entrance exam पूछा गया है, तो यार आपको आपके जेई मेंस का एप्लीकेशन नंबर लिखना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट कॉलम में यार आपसे आपका रोल नंबर पूछा गया है, तो यार बेसिकली आपका जो भी जेई मेंस का रोल नंबर था यार वो आप यहाँ पर एंटर कर दें। ध्यान रखें यार जिस भी अटेम्प्ट में यार आपकी ज़्यादा परसेंटाइल आई थी उस वाले अटेम्प्ट का यार रोल नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको board of qualifying exam choose करना है, यानी कि आपकी ट्वेल्थ क्लास आपने कौन से बोर्ड से पास आउट करी है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप में यार आपको आपके ट्वेल्थ क्लास का रोल नंबर एंटर करना है, तो भाई जो भी रोल नंबर हो यार वो यहाँ पर एंटर कर दें। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट कॉलम में यार आपको पासिंग ईयर सेलेक्ट करना है, यानी कि आपने आपकी ट्वेल्थ क्लास कौन से ईयर में पास करी। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप में यार आपको सिंपली ऊपर वाला जो चेक बॉक्स है यार उसको सिलेक्ट कर लेना है, जिसमें लिखा हुआ I give consent to H S T S to fetch my data from DigiLocker. इसके बाद फ्रेंड्स जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे यार आपको यहाँ पर यार आपका मोबाइल नंबर एंटर करना है। फ्रेंड्स जो भी आपका मोबाइल नंबर हो वो यार यहाँ पर एंटर कर दें। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप में यार आपको अपना ईमेल एड्रेस एंटर करना है। ईमेल एड्रेस एंटर करने के बाद भाई आपको सिंपली कोई भी पासवर्ड जनरेट करना है। ध्यान रखें भाई पासवर्ड ऐसा बनाना जो कि आप याद रख सको, क्योंकि भाई ये पासवर्ड आपको लॉगिन करने में काम आने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स जो भी पासवर्ड आपने एंटर करा है उसको यार सिंपली री एंटर कर दीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली जो भी इस इमेज के अंदर कोड दिखाई दे रहा है उसको एंटर कर दें और साइन अप पर क्लिक कर दें। इसके बाद फ्रेंड्स ओके, जैसे ही फ्रेंड्स आप ओके पर क्लिक करोगे आपके सामने एक मैसेज पॉपअप हो जाएगा, your sign up is successful. यहाँ पर फ्रेंड्स आपको आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी गिवन होगी, या तो फ्रेंड्स आप इस रजिस्ट्रेशन आईडी को कॉपी करके कहीं पर नोट डाउन कर लें, अदरवाइज फ्रेंड्स आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, क्योंकि भाई रजिस्ट्रेशन आईडी भी आपको बार बार लॉगिन करने के लिए रिक्वायर्ड होगी।
इसके बाद फ्रेंड्स सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप ओके पे क्लिक करोगे आप अगेन होम पेज पे आ जाओगे और यहाँ पर यार आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। अब फ्रेंड्स आपको सिंपली क्लिक करना है यार click here to login वाले ऑप्शन पे और यहाँ पर यार अगेन आपको आपका कोर्स सेलेक्ट करके रजिस्ट्रेशन आईडी जो मैंने आपको बताया था आपने कॉपी करी होगी या फिर स्क्रीनशॉट लिया होगा उसको यार यहाँ पर एंटर कर दे और नेक्स्ट कॉलम में फ्रेंड्स जो भी पासवर्ड आपने जनरेट किया था यार वो पासवर्ड यहाँ पर एंटर कर दे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप में यार जो भी कोड आपको गिवन है यार वो यहाँ पर एंटर कर दे और सिंपली लॉगिन पर क्लिक कर दे। जैसे फ्रेंड्स आप लॉगिन पर क्लिक करोगे आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा जिसमें यार कुछ डिटेल्स आपके अगेन ऑलरेडी फिल्ड अप होंगी। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सबसे पहले इस वाले चेकबॉक्स के अंदर आपके एनुअल पेरेंटल इनकम चूज करनी है फ्रॉम ऑल सोर्सेज। तो फ्रेंड्स जिस भी कैटेगरी में अप्लाई करते हो वो वाली कैटेगरी यार सिलेक्ट कर लेना। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट कॉलम में यार आपको आपका आधार कार्ड नंबर डालना, तो भाई वो भी एंटर कर देना। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट कॉलम में यार आपको सिलेक्ट करना है are you from Haryana resident category. तो यार अगर आप हरियाणा से हो तो भाई यस सेलेक्ट कर दे, अदरवाइज नो। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट कॉलम में यार आपको आपकी कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। नेक्स्ट फ्रेंड आपको आपकी सब कैटेगरी सिलेक्ट कर लेनी है। और लास्ट में फ्रेंड्स अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो येस पे क्लिक करें, अदरवाइज नो पे क्लिक करें। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप इनमें से किसी कैटेगरी में लाई करते हो तो यार उस वाले चेकबॉक्स को भी सिलेक्ट कर लें। अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी में लाई नहीं करते तो भाई इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड आप किस एरिया से बिलोंग करते हो आपको वो चूज कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट कॉलम में यार आपको आपका डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट फ्रेंड आपको आपका ब्लॉक या फिर टाउन एंटर कर देना है। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट जो कॉलम है यार उसके अंदर आपको आपका कंप्लीट कॉन्टैक्ट एड्रेस डाल देना है। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट कॉलम है यार आपको आपका पिन कोड एंटर कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको type of institute of your qualifying exam select कर लेना है, whether it is government, private और गवर्नमेंट एडेड और ओपन। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपके इंस्टीट्यूट की लोकेशन सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट कॉलम में यार आपको रोल नंबर ऑफ मैट्रिक डालना। मैट्रिक यार बेसिकली टेंथ क्लास के मार्कशीट का रोल नंबर डालना। इसके बाद फ्रेंड्स सिंपली यार आपको जो भी कोड आपकी स्क्रीन पे दिया होगा उसको यार एंटर कर देना है और अपडेट डिटेल्स पे क्लिक कर देना। यहाँ पर फ्रेंड्स एरर आ गया, मे बी हमने कोई गलती कर दी है। तो फ्रेंड्स एड्रेस एंटर करते वक्त यार ध्यान रखें आप कोमा स्लैश स्पेस और डॉट का इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी कोलन या फिर हाइफन का यूज यार आप नहीं कर सकते। यहाँ पर यार हमने एड्रेस एंटर करते वक्त गलती से हाइफन का यूज कर दिया था जिसकी वजह से यार ये एरर शो हो रहा था। अब सिंपली अपडेट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो भाई ये नेक्स्ट स्टेप पे पहुंच जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में फ्रेंड्स आपको आपकी बैंक डिटेल्स डालनी है। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपने कोई एजुकेशन लोन ले रखा है तो भाई येस पे क्लिक कर दे, अदरवाइज नो पे। नेक्स्ट फ्रेंड अगर आप एनएसएस कैंडिडेट हैं तो भाई येस पे सिलेक्ट कर दे, अदरवाइज नो। और सिमिलरली यार अगर आप एनसीसी कैंडिडेट हैं तो भाई येस पे क्लिक कर दे, अदरवाइज नो पे सिलेक्ट कर दे। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट कॉलम में यार आपसे पूछा गया है do you know your PPP ID, यानी कि परिवार पहचान पत्र आईडी। तो अगर यार आपको आपकी पीपीपी आईडी पता है तो सिंपली यार यहाँ पर एंटर कर दें, अदरवाइज नो पे क्लिक करके आपका आधार कार्ड नंबर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको शो फुल मेंबर डिटेल्स पे क्लिक कर देना है और आपको फ्रेंड्स आपके नेम वाले कॉलम पे टिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको send OTP to register mobile number पे क्लिक करना है और जो भी ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आया होगा उसको सिंपली यार यहाँ पर एंटर कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप में आपको सिंपली जो भी आपका सिक्योरिटी कोड गिवन हो वो एंटर कर देना है और सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करोगे हम आ जाएंगे यार थर्ड स्टेप के ऊपर, जो कि होगा फोटो एंड सिग्नेचर का।
सो फ्रेंड, इस वाले स्टेप में यार आपको आपकी फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं। फोटो का और सिग्नेचर का दोनों का ही साइज थर्टी के बी से कम होना चाहिए और जो इमेज फॉर्मेट है यार वो डॉट जे पी जी या फिर डॉट जे पी ई जी ही होना चाहिए। सो फ्रेंड, सिंपली यार चूज फाइल पे क्लिक करके आप आपके फोटो और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है और हम आ जाएंगे फोर्थ स्टेप के ऊपर। फोर्थ स्टेप के अंदर यार आपको बेसिकली आपके मार्क्स एंटर करने हैं, यानी कि आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स एंटर करनी है। तो यहाँ पर यार सबसे पहले आपको मार्क्स वाले चेक बॉक्स को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट कॉलम में यार आपको आपके टोटल ऑब्टेन्ड मार्क्स एंटर कर देने हैं और मैक्सिमम मार्क्स वाले कॉलम में यार आपको सिंपली जितने भी सब्जेक्ट थे उनके टोटल मार्क्स एंटर कर देने हैं। जैसे फ्रेंड्स आप मैक्सिमम मार्क्स पर क्लिक करोगे आपके परसेंटेज बाई ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होकर स्क्रीन पर शो हो जाएगी। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट कॉलम में यार आपको पीसीएम में ऑब्टेन्ड मार्क्स एंटर करने हैं और इस वाले कॉलम में फ्रेंड्स आपको पीसीएम के मैक्सिमम मार्क्स एंटर करने हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आप आ जाओगे यार फिफ्थ स्टेप पे, यानी कि कंफर्म डिटेल्स वाले स्टेप पे। तो यार यहाँ पर एक बार चेक कर ले आपके जितने भी डिटेल्स आपने एंटर करी हैं वो सारी सही हैं या फिर नहीं। अगर कुछ भी दिक्कत है तो भाई उसको यार आप एडिट कर सकते हैं, उसको यार आप करेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स सिंपली यार कंफर्म डिटेल्स पे क्लिक कर दें। जैसे फ्रेंड्स आप कंफर्म डिटेल पे क्लिक करोगे आपके सामने एक मैसेज पॉपअप हो जाएगा। सिंपली यार आपको ओके पे क्लिक कर देना है और आप आ जाओगे भाई नेक्स्ट स्टेप के ऊपर, जो कि होगा यार डॉक्यूमेंट अपलोड का स्टेप। तो सिंपली फ्रेंड्स चूज फाइल पे क्लिक करके आप अपने ट्वेल्थ क्लास के मार्कशीट को सिलेक्ट कर ले और अपलोड पर क्लिक कर दें। तो सिंपली फ्रेंड्स अगर आप किसी भी कैटेगरी में लाइक करते हो तो आपको यार उस कैटेगरी का कास्ट सर्टिफिकेट सिलेक्ट कर लेना है और अपलोड पर क्लिक कर देना है। और सेम ऐसे ही अगले स्टेप में फ्रेंड्स आपको आपके टेंथ क्लास के मार्कशीट को सिलेक्ट कर लेना है और सिंपली अगेन अपलोड कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे आप आ जाओगे फाइनल स्टेप के ऊपर, जहां पर यार आपको फी पेमेंट करनी होगी। तो फ्रेंड्स यहां पर यार आपका रजिस्ट्रेशन फी अमाउंट शो हो रहा होगा। आपकी जितनी भी रजिस्ट्रेशन फी अमाउंट है वेदर सेवन हंड्रेड और थाउजेंड आपको यार वो पे करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली ऑनलाइन पेमेंट वाले मेथड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, आईसीआईसीआई और पेयू। मैं यार बेसिकली पेयू से पेमेंट करूंगा। जैसे ही फ्रेंड्स आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आप यार पेमेंट गेटवे पे आ जाओगे, जहाँ पर यार आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन मिल जाएंगे। आप किसी भी तरीके से पेमेंट कर सकते हो, whether it is card, net banking, UPI और एनीथिंग एल्स। तो मैंने यार कार्ड सेलेक्ट करा है। तो अगर यार आपने कार्ड सेलेक्ट करा तो सिंपली यार यहाँ पर आपको आपके कार्ड डिटेल्स एंटर कर देनी है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट कॉलम में आपको simply one time password enter कर देना है। सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर दे और आपके सामने यार फी पेमेंट स्टेटस शो हो जाएगा। इस फी पेमेंट स्टेटस का यार स्क्रीनशॉट या फिर पीडीएफ डाउनलोड कर लें। एडमिशन के टाइम पे आपसे बहुत बार भाई इस स्लिप का स्क्रीनशॉट या फिर पीडीएफ मांग लेते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली लॉगिन पे क्लिक कर देना है और अगेन आपके रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डालकर आपको लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका HSTES counselling के लिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। जितने भी स्टेप्स थे यार वो आपने कंप्लीट कर लिए हैं। जैसे ही फ्रेंड्स आप लॉगिन पे क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, जिसका मतलब ये है कि आपने सक्सेसफुली आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई कर लो, क्योंकि कॉलेज एडमिशन्स के अंदर भाई आपके इस चैनल के थ्रू बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है।